हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Sudarshan. स्वागत है आपका 100BitDarsh के और एक नए वीडियो के अंदर। तो आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे image tag के बारे में। image tag क्या होता है HTML के अंदर वो डिस्कस करेंगे, और एब्सोल्यूट और रिलेटिव पाथ क्या होता है HTML के अंदर वो भी डिस्कस करेंगे। So without wasting time let's get started. और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती रहेगी ताकि मैं आपके लिए नए नए कोर्सेज और वीडियो चैनल के ऊपर ला सकूँ और इससे हमारे चैनल की भी ग्रोथ होगी। तो सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो मैंने क्या किया, वी एस कोड के अंदर एक image डॉट HTML लिखी है और इस इमेज डॉट HTML को मैंने ब्राउजर के ऊपर रेंडर कर लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और अब हम क्या करेंगे, इमेज डॉट HTML के अंदर हम लिखेंगे img, जो हमारा img tag होता है, और इसके अंदर दो एट्रीब्यूट्स होते हैं, सोर्स और अल्ट बाय डिफ़ॉल्ट। तो अल्ट के अंदर अगर आप, आपने अगर सोर्स के अंदर आपने कोई भी पाथ नहीं दिया है इमेज का, तो अब आप क्या कर सकते हो, अल्ट के अंदर आप जैसे ही लोगो लिखोगे और अगर इसे सेव कर लोगे तो ब्राउज़र के ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे एक टेक्स्ट आ चुका है। तो यहाँ से अब हम क्या करेंगे, इस लोगो को यहाँ से हटा देंगे और अब हम क्या करेंगे, हम एस आर सी के अंदर हम हमारा जो पाथ रहेगा रिलेटिव पाथ इमेज का वो यहाँ पे देंगे। तो रिलेटिव पाथ क्या है पहले वो समझ लेते हैं। अगर आप, आपने जो भी index dot HTML लिखी है, जो भी HTML लिखी है, अगर वो एक ही फोल्डर के अंदर है और उसी फोल्डर के अंदर आपकी सारी इमेजेस भी रखी है, तो अब आप उस इमेजेस को यहाँ पे डायरेक्टली लोड कर सकते हो रिलेटिव पाथ देके। तो पहले तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो इमेज डॉट HTML है मेरी वो वेब डेवलपमेंट फोल्डर के अंदर है और इसी फोल्डर के अंदर हमारे पास एक 100BitDarsh डॉट पी एन जी ये वाली इमेज है। तो ये हमारी रिलेटिव इमेज है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका डायरेक्टली पाथ यहाँ पे दे देंगे। हम बोल देंगे 100BitDarsh dot P N G, extension, extension भी यहाँ पे दे देंगे। और जैसे सेव कर लूँगा तो ब्राउज़र के ऊपर हमारी इमेज लोड हो चुकी है, पर इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम हमारे पास और दो एट्रीब्यूट्स होते हैं। हाइट वाला एट्रीब्यूट होता है, हाइट जिसके अंदर हम दे देंगे 200 पिक्सल, और विड्थ भी दे सकते हो आप, विड्थ के अंदर भी 200 पिक्सल ही दे देंगे। और जैसे ही सेव कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो इसकी साइज़ कम हो चुकी है। और, और एक एट्रीब्यूट आपके पास होता है टाइटल, जिसके अंदर आप कोई टाइटल इस इमेज के ऊपर देना चाहो तो वो भी यहाँ पे दे सकते हो, 100BitDarsh लोगो। तो यहाँ पे मैंने 100BitDarsh लोगो दिया है। जैसे मैं इस इमेज के ऊपर होवर कर रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे 100BitDarsh एक टेक्स्ट आता हुआ दिख, देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जैसे मैं इस इमेज के ऊपर होवर कर रहा हूँ यहाँ पे मुझे 100BitDarsh लोगो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये हो गया आपका रिलेटिव पाथ, आपने रिलेटिव पाथ दे दिया है इमेज का और वो इमेज यहाँ पे डायरेक्टली ब्राउज़र के ऊपर लोड हो चुकी है। पर अगर आपकी इमेज कोई किसी और फोल्डर के अंदर है, जैसे कि सी ड्राइव के अंदर है, डी ड्राइव के अंदर है, तो उस इमेज को आप किस तरह लोड कर सकते हो। तो मैंने क्या किया, एक एच आर हॉरिजॉन्टल रूल यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे निकाल दी। और अब हम क्या करेंगे, image tag वापस लिखेंगे और इसके अंदर अब हम क्या करेंगे, अब हम हमारे ई ड्राइव के अंदर से, ई ड्राइव के अंदर हमारे पास एक error dot J P G, error dot J P G image यहाँ पे है अवेलेबल। तो अब हम क्या करेंगे, इसी इमेज का मैं इसके ऊपर राइट क्लिक कर रहा हूँ और इसके ऊपर प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाके इसका लोकेशन यहाँ से कॉपी कर लूँगा। यहाँ से मैंने इसका लोकेशन कॉपी कर लिया है और वापस वी एस कोड के अंदर हम जाएंगे और यहाँ पे उसका लोकेशन डाल देंगे। स्लैश के बाद हम डाल देंगे उस इमेज का नाम जो कि है error dot J P G extension से, एक्सटेंशन के साथ। और जैसे मैं इसे सेव कर लूँगा तो ब्राउज़र के ऊपर ये इमेज लोड होना चाहिए, पर ये इमेज यहाँ पे लोड नहीं होगी। तो वी एस कोड के अंदर कोई बग है या कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप एब्सोल्यूट पाथ यूज़ ना करें। आप डायरेक्टली इस एरर डॉट जे पी जी को इस वेब डेवलपमेंट फोल्डर के अंदर डाल सकते हो जहाँ पे हमारी सारी HTML है। यहाँ पे ये हमारी 100BitDarsh वाली इमेज थी पहले से ही। तो अब हम क्या करेंगे, इसे क्लोज़ कर देंगे और अगर मैं यहाँ पे ब्राउज़र के ऊपर इसे लोड करना चाहूँ, यहाँ पे एक अल्टरनेटिव के अंदर एक टेक्स्ट डाल देता हूँ जैसे कि आपको पता चलेगा कि हमारी इमेज लोड हो रही है या नहीं हो रही है। तो जैसे मैं इसे सेव कर लूँगा तो ब्राउज़र के ऊपर आप देख सकते हो हमारी इमेज तो लोड नहीं हुई है। तो वी एस कोड के अंदर आप एब्सोल्यूट पाथ दोगे HTML के अंदर तो कई बार काम नहीं करता है। तो उसके लिए मैंने क्या कर लिया है, इस यहाँ पे एक सबलाइन के अंदर मैंने image dot H T M L लिखी है और इस image dot H T M L को हम ब्राउज़र के ऊपर रन कर लेंगे। तो मैं इसे क्या बोल दूंगा, राइट क्लिक बोल दूंगा और ओपन इन, ओपन इन ब्राउज़र बोल दूंगा। तो ये हमारी हेलो फ्रॉम सबलाइन, ये हमारी HTML यहाँ पे लोड हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, वी एस कोड के अंदर जो पाथ हमने यहाँ पे दिया था इसी को ही कॉपी कर लेंगे। यहाँ से एब्सोल्यूट पाथ को मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया है image tag, image tag के साथ। और अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे हमारी सबलाइन के अंदर और यहाँ पे उसको यहाँ पे मैं डाल दूंगा और जैसे मैं सेव कर लूँगा तो और ब्राउज़र के ऊपर जाके इस पेज को जैसे रिलोड बोल दूंगा, आप देख सकते हो यहाँ पे एक इमेज आ चुकी है। इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी हाइट और विड्थ सेट कर लेंगे। तो मैं बोल दूंगा हाइट और 300 बाई विड्थ भी हम 300 ही बोल देंगे, विड्थ 300 पिक्सल। और इसे आपको सेव कर लेना है। और जैसे मैं ब्राउज़र के ऊपर जाके इस पेज को रिलोड कर लूँगा तो इसकी साइज़ कम हो चुकी है। तो इस तरह आप एब्सोल्यूट पाथ भी दे सकते हो। तो सबलाइन जो आईडी है इसके अंदर HTML के अंदर एब्सोल्यूट पाथ इजीली वर्क हो जाता है, पर वी एस कोड के अंदर कई बार प्रॉब्लम्स आ जाती है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप आ, सारी जो आपकी इमेजेस रही, आपकी जो भी इमेजेस हैं वो उसी फोल्डर के अंदर रखो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे वापस जाऊँ और ये हमारा वेब डेवलपमेंट का फोल्डर है और यहाँ से क्या कर लूँगा, इस एरर को, इस एरर वाली इमेज को कॉपी कर लूँगा और वेब डेवलपमेंट वाले फोल्डर के अंदर जाके पेस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे हमने एरर डॉट जे पी जी को डाउन यहाँ पे पेस्ट कर लिया है और जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा इस फोल्डर के अंदर और इस यहाँ से ये इसका एब्सोल्यूट पार्ट पाथ हटा दूँगा और यहाँ पे जैसे ही सेव कर लूँगा। और अब हम वापस हमारे हम आ चुके हैं यहाँ पे, हाँ राइट। तो अब हम आ चुके हैं हमारे ब्राउज़र के ऊपर जहाँ पे ये हमारी image dot H T M L load हो रही है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी हाइट मैं क्या कर लूँगा, हंड्रेड पिक्सल कर लूँगा, सेव बोल दूँगा। आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी इमेज लोड हो चुकी है। तो मैं रेकमेंड करूँगा कि आप रिलेटिव पाथ ही यूज़ करो, जैसे जिसके साथ आपको कोई भी एरर नहीं आएगी। अगर आप एब्सोल्यूट पाथ यूज़ करते हो तो कई बार एरर आ, आती है। तो यही था इस वीडियो के अंदर। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमारे Telegram Community के ऊपर आकर हमारे साथ जुड़ सकते हो, वहाँ पे आपके डाउट पूछ सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you guys and see you soon.